बोलिए श्री Prannath प्यारे की। प्राणाधार सुंदर साथ जी, सबसे पहले तो मैं एक बार आप सबकी एकाग्रता देखना चाहूँगा और एकाग्रता को यहाँ पर चाहूँगा, मंच पर। बोलिए श्री Prannath प्यारे, बोलिए श्री Satguru महाराज। ए भूम हासी देख के आप होत सावचेत, मूल सुख कहे श्री महामती तुमको जगाए के देत, तुमको जगाए के देत। जागनी का प्रकरण। अब जाग देखो सुख जागनी, ए सुख सुहागिन जोग। प्राणाधार सुंदर साथ जी, कलश हिंदुस्तानी का ये प्रकरण, इस प्रकरण का शीर्षक ही है जागनी का प्रकरण। और इसमें श्री इंद्रावती जी हम सभी ब्रह्म सृष्टियों को, क्योंकि दूसरे चरण में कहा ए सुख सुहागिन जोग, तो सभी ब्रह्म सृष्टियों को संबोधित करते हुए कह रही हैं कि अब जाग देखो सुख जागनी। जागनी के ब्रह्मांड में जागृत हो करके जागनी के सुख को देखना है, जो सुख केवल सुहागिन ब्रह्म सृष्टियों के योग्य है। अथवा इसको दूसरे तरीके से कहें तो केवल ब्रह्म सृष्टियां ही इस सुख को लेने के योग्य हैं। और वो सुख कौन से? कहा जा रहा है कि तीन लीला चौथी घर की, इन चारों को यामे भोग। जागनी के इस ब्रह्मांड में रहते हुए व्रज की लीला, रास की लीला, श्री देवचंद्र जी के तन से होने वाले जागनी का सुख तथा परम धाम, क्योंकि चौथी घर की, इन चारों के आनंद का यहाँ पर भोग किया जा सकता है अथवा अनुभव किया जा सकता है।
चूंकि शरद पूर्णिमा आने वाली है, कल ही है, और जितने भी सुंदर साथ हैं, चाहे यहाँ पर पहुँचे हैं या फिर अपने अपने घरों में होंगे या विभिन्न पुरियों में, मंदिरों में इकट्ठा होने वाले जितने सुंदर साथ हैं, हम सब क्या करते हैं कि शरद पूर्णिमा में रास के नाम पर क्या होता है, गरबा के धुन में Bhajan, ज़्यादा से ज़्यादा वाणी, और यहाँ तक कि वाणी और Bhajan तो चलिए फिर भी ठीक है, मान लिए गए, लेकिन देवी के Bhajan पर भी सुंदर साथ नाच रहे होते हैं रास के नाम पर। क्योंकि अभी सुंदर साथ को रासलीला की वास्तविकता का पता नहीं है कि रास कहते किसे हैं। व्रज की लीला का आनंद लेने की बात की गई है। मैं विशेष रूप से रास पर इसीलिए केंद्रित हो रहा हूँ क्योंकि शरद पूर्णिमा की रात्रि के विषय में बहुत सारे सुंदर साथ हमें समझाते हैं और हम यही मानते आ रहे हैं कि यही जागनी रास है। सेवा पूजा में कहते हैं ना, जागनी रास खिलाए। तो जागनी रास क्या है इस विषय में अब तक हमें सही ढंग से पता नहीं है, इसीलिए मैं विशेष रूप से रास पर अपनी बात केंद्रित करना चाह रहा हूं कि रास को हमने क्या सोचा, गरबा, डांडिया और नृत्य इतने तक सीमित रखा है, जबकि रास इन सब से बहुत ऊपर की बात है। रास का अर्थ क्या होता है? रसो वही सह, आनंद को रास कहा जाता है। परब्रह्म अपनी आत्माओं के साथ जो प्रेम और आनंद की लीला करते हैं, उस प्रेम की लीला में जो आनंद होता है उस आनंद को ही रास की संज्ञा से संबोधित किया गया है। आनंद को प्रकट करने के, व्यक्त करने के साधन के रूप में, प्रेम को व्यक्त करने के साधन के रूप में उन विभिन्न लीलाओं का वर्णन किया जाता है, क्योंकि हृदय में जो प्रेम है वो व्यक्त कैसे किया जाए, कोई तो तरीका होगा। इसीलिए उन लीलाओं के रूप में रास लीला का वर्णन किया गया। और विशेष रूप से गरबे की बात क्यों आती है, रामत की बात क्यों आती है? क्योंकि जिस जीव के ऊपर इंद्रावती जी विराजमान हैं और जिन्हें महामती जी की शोभा मिली है, जिनके द्वारा ये ब्रह्मवाणी अवतरित हुई है, वह जीव गुजरात में जन्म लिया है और वहाँ के ये संस्कार रहे हैं रामत इत्यादि के। वैसे देखा जाए, एक बौद्धिक दृष्टि से सरल रूप से देखा जाए तो रास की जो लीला हुई थी, योगमाया की मैं बात नहीं कर रहा, इस संसार में भी जो रास की लीला हुई वो गुजरात में तो नहीं हुई है। वर्तमान में जो उत्तर प्रदेश है, वृंदावन तो वहाँ पर है, और उत्तर प्रदेश में गरबा का प्रचलन तो नहीं है, रामत इत्यादि का प्रचलन नहीं है। तो वहाँ अगर इस तरह की लीला का वर्णन किया जा रहा है, इसका सीधा सा मतलब ये है कि जो मिहिर राज जी का जीव है वो गुजरात में पैदा हुआ है और वहाँ के संस्कार के आधार पर वहाँ प्रेम और आनंद को व्यक्त करने के साधन के रूप में उन नृत्यों को, उस तरह की रामतों को प्रकट किया गया है, व्यक्त किया गया है कि ऐसी लीला हुई होगी। जबकि प्रेम और आनंद को प्रकट करने के लिए केवल गरबा और डांडिया पर्याप्त नहीं है और उतने में ही संपूर्ण प्रेम लीला प्रकट हो जाए ये संभव भी नहीं है। और विशेष रूप से जागनी की लीला में प्रेम और आनंद को प्रकट करना इतना सरल भी नहीं है। व्रज और रास के विषय में तो हम कहते हैं कि ब्रज लीला लीला रास माहे हम खेले जान के यार, जागनी लीला जाग पहचान खेले जान के संग करतार। इस जागनी के ब्रह्मांड में Prannath जी के स्वरूप की पहचान करके उनके साथ प्रेम और आनंद की लीला करनी है। अब यह संभव कैसे है? वैसे तो हमें बहुत अच्छा मौका दिया है, अवसर दिया है, बहुत बड़ा अधिकार दिया है। ये अधिकार क्या कि जागनी के ब्रह्मांड में रहते हुए हम ब्रज के आनंद को भी ले सकते हैं, रास के आनंद को भी ले सकते हैं, देवचंद्र जी के तन से होने वाली लीला और परम धाम, इन चारों के आनंद को ले सकते हैं। लेकिन फल जितना बड़ा होता है, जितना मूल्यवान होता है, उसको पाने के लिए मूल्य भी तो चुकाना पड़ता है। उस फल की कीमत तो होगी कुछ, और कीमत क्या है ये अगर हम समझ जाएं तो हमारी जागनी का रास्ता बिल्कुल सरल हो जाएगा। कैसे?
व्रज लीला में हमें जिनसे प्रेम था, वो जिस तन में विराजमान था, वह तन ही इतना आकर्षक है कि उसके प्रति प्रेम होना बिल्कुल स्वाभाविक है। क्योंकि उस तन का नाम क्या है? कृष्ण जी। कृष्ण शब्द का अर्थ ही होता है यो कर्षयति आकर्षयति स कृष्ण, जो सबको अपनी ओर आकर्षित करे। और सोचिए, जो इतना आकर्षक तन वाला होगा उसके प्रति प्रेम आना स्वाभाविक है। तो ब्रज में प्रेम करना बहुत बड़ी बात नहीं थी, ब्रज में प्रेम करने की आवश्यकता नहीं थी, ब्रज में प्रेम हो गया था। रास की भी बात वैसी ही है, रास में भी नूरी तन है, प्रत्यक्ष रूप से सामने है और प्रत्यक्ष रूप से हमसे जाहिरी रूप से भी प्रेम कर रहा है, तो उससे प्रेम करना भी कोई मुश्किल काम नहीं था। लेकिन इस जागनी के ब्रह्मांड में, चाहे तीसरे दिन की लीला, चौथे दिन की लीला में देख लीजिए, चाहे पांचवें दिन की लीला में, जिस देवचंद्र जी के जिस तन में राज्य विराजमान है, देखिए 40 वर्ष की उम्र में तो उनको तीसरी बार दर्शन हुआ है, और जब से उनके द्वारा जागने की शुरुआत हुई, तो सोचिए कि 40 वर्ष के बाद में जागने की शुरुआत हुई, तो अब शरीर आड़े आ रहा है कि राज्य इस तन में विराजमान तो हैं, लेकिन प्रेम कैसे करना है कि 40 वर्ष का है और उसके बाद जागने का दौर चलता है, अधेड़ अवस्था में पहुंच जाते हैं, फिर वृद्ध हो जाते हैं, उस तन से प्रेम कैसे करें। पांचवें दिन की लीला में मिहिर राज्य के जिस तन को माध्यम बना करके राज्य जागनी की लीला कर रहे हैं, उसकी भी अवस्था वैसी ही है। 40 वर्ष की उम्र में ही हबसे के जेल में उनको दर्शन हुआ, उनके हृदय में राज्य विराजमान हो गए और उस तन के द्वारा जागनी की लीला की शुरुआत हुई। तो उस तन से भी प्रेम करना सरल नहीं हो रहा है। वैसे तो प्रेम तन से नहीं करना है, लेकिन वो तन एक माध्यम तो बना हुआ है ना कि इस तन में राज्य विराजमान है। अब यहाँ पर जब तक बुद्धि का कार्य है कि प्रेम किससे करना है, देवचंद्र जी से प्रेम करना है, मिहिर राज से प्रेम करना है, या इनके अंदर विराजमान राज्य से प्रेम करना है, पहले तो वो समझना मुश्किल। और उसके बाद बौद्धिक धरातल पर हम समझ भी लें तो व्यवहारिक रूप में उसे ढाल पाना प्रैक्टिकली, तो वो भी उतना ही मुश्किल कि हम कैसे माने कि इस तन में राज्य हैं, क्योंकि वह तन भिक्षा में लिया हुआ अन्न ग्रहण कर रहा है, कभी किसी बात पे सुंदर साथ को कुछ जोशीली वाणी में खंडनी भी कर रहा है।
कभी औरंगजेब के सैनिकों से लौकिक मर्यादा को, प्रकृति की मर्यादा को निभाते हुए भागते भागते फिर रहा है। इन सब लोक व्यवहार को देखते हुए उससे प्रेम करना भी बहुत मुश्किल। इसीलिए ब्रज और रास में प्रेम करना तो सरल था, इस जागनी के ब्रह्मांड में उससे प्रेम करना बहुत मुश्किल है। और कसनी जितनी कठिन होगी उससे प्राप्त होने वाला जो फल है वह उतना ही मधुर होगा। एक लोक व्यवहार में प्रचलित है एक कहावत कि परिश्रम का फल मीठा होता है। तो परिश्रम जितना अधिक होगा उसके फल की मधुरता भी उतनी ही होगी। अब इस जागनी के प्रकरण में इंद्रावती जी हम सभी ब्रह्म सृष्टियों को कह रही हैं कि अब जाग देखो सुख जागनी। जागनी का अगर हमें सुख लेना है तो पहले जागनी ब्रह्मांड के सुखदातार, सुख देने वाले स्वरूप की पहचान करनी होगी। क्योंकि सुख समय विशेष नहीं है, शरीर विशेष नहीं है। सुख किसका विषय है? आत्मा और राज्य के बीच की जो लीला है उस लीला में प्राप्त होने वाले आनंद की ही बात हो रही है। ऐसा नहीं है कि ब्रज मंडल की वजह से सुख था, रास मंडल की वजह से सुख था, या फिर इस जागनी के ब्रह्मांड में आने की वजह से सुख की प्राप्ति होगी, ऐसा नहीं है। तीनों में एक ही चीज कॉमन है, समान है, वो कौन है? हम और राज्य। सुख लेने वाले और सुख देने वाले वो तब भी थे और अब भी हैं, लेकिन समस्या यहाँ पर है कि हम उनकी पहचान नहीं कर पा रहे हैं। एक कहते हैं ना, बीतक में बहुत सरल शब्दों में कहा गया कि करामात मेरे स्वरूप पर मोहे आदमी देखे, कि मुझे सामान्य मनुष्य के रूप में देखते हैं, मुझसे लौकिक चमत्कार की रिद्धि सिद्धियों की इच्छा करते हैं, इस कारण उनसे प्रेम नहीं कर पाते हैं। 5000 की जमात पन्ना पहुंची, लेकिन श्री जी पर संपूर्ण रूप से समर्पित होने वाले सुंदर साथ की संख्या कितनी थी? पहले तो 5000 में से 500 ब्रह्म सृष्टियां कही गई है, और उन 500 में से भी सभी ने अपना सर्वस्व समर्पण नहीं किया था। और वो बात तो हम जज बन करके कह रहे हैं ना, हम अगर तुलना करें उन समर्पण ना करने वाली ब्रह्म सृष्टियों से, करने वाले से तो कर ही नहीं सकते तुलना, जिन्होंने समर्पण नहीं किया संपूर्ण रूप से, उनके साथ भी अगर हम तुलना करें स्वयं की, तो हम कहाँ खड़े हैं।
इसीलिए चाहे हम कितना भी गरबा डांडिया खेल लें, हम जागनी रास के आनंद को नहीं ले पाएंगे। उसके लिए तो हमें श्री Prannath जी के स्वरूप की पूर्ण पहचान करनी ही होगी। जब तक हम उनके स्वरूप की पूर्ण पहचान नहीं करेंगे, और पूर्ण पहचान का मतलब न वो मिहिरराज हैं, न वो महामती हैं, न वो इंद्रावती हैं। Prannath जी इंद्रावती नहीं है, Prannath जी महामती भी नहीं है। हम परंपरागत रूप से अंध परंपरा का अनुसरण करते हुए ये अवश्य कह देते हैं, बार बार कहते हैं, महामती श्री Prannath, महामती श्री Prannath. महामती इंद्रावती की शोभा का नाम है और Prannath राज्य को कहा जाता है, दोनों एक नहीं है। जब इन सूक्ष्म, वैसे इतना सूक्ष्म भी नहीं है, लेकिन फिर भी जब तक इस अंतर को स्पष्ट करके हम उनकी पहचान नहीं कर सकते, बिना पहचान के हम समर्पण कैसे कर दें? समर्पण करने के लिए कोई तो आधार चाहिए होता है। ब्रज में एक आधार था, प्रत्यक्ष दिख रहा था। रास में भी एक आधार था, प्रत्यक्ष सामने था। आज छठे दिन की लीला में हम ब्रह्म सृष्टियों के लिए अब एक कदम और आगे बढ़ के, एक कदम आगे बढ़ने का मतलब यह चौपाई पांचवें दिन की लीला में अवतरित हुई है, तो यहाँ तीन लीला चौथी घर की कहा गया है। लेकिन आज इस छठे दिन की अवस्था में अगर हम देखें गहन रूप से विचार करके, तो हम यदि यहाँ पर अपने आप को, हमारे हृदय को उस आनंद का पात्र बना लेते हैं, तो हम पांचवें दिन के आनंद को भी यहाँ पर ले सकते हैं। जब हम अष्ट प्रहर की बीतक पढ़ते हैं, यदि उसमें ध्यान से देखें तो हमें पता चलता है कि सुंदर साथ ने किस तरह से श्री जी को साक्षात अक्षरातीत पहचान करके, मान करके मैं नहीं कह रहा हूं, क्योंकि माना तो तब जाता है जब शंका हो कि चलो मान लेते हैं, मानना नहीं, अक्षरातीत पहचान करके उनकी जिस तरह से सेवा की, उनसे जैसे प्रेम किया, आज छठे दिन की लीला में यदि हम चितवनी के द्वारा गुम्मट जी में विराजमान स्वरूप के ऊपर भी यदि हम उतना ही समर्पण करते हैं, तो पांचवें दिन की लीला में सुंदर साथ ने जो आनंद लिया, क्योंकि मैंने पहले ही कहा समय महत्वपूर्ण नहीं है। ऐसा नहीं कि उस समय वैसा था इस कारण आनंद मिला और आज ऐसा है इस वजह से आनंद नहीं मिल पाएगा, ऐसा नहीं। आनंद देने वाला भी अनादि है, आनंद लेने वाले भी अनादि हैं। बस यह है कि बीच में एक अज्ञानता का, माया का पर्दा है, और ये पर्दा जैसे समाप्त होगा, पर्दा समाप्त होगा ज्ञान से और पहचान से, समर्पण से। अब मैं फिर मूल मुद्दे पर आता हूं, और ये बात हम इससे पहले भी कई बार सुन चुके हैं कि यदि हमें जागनी रास के आनंद को लेना है तो पहले पात्र बनना पड़ेगा। देखिए, ब्रज की लीला में साक्षात प्रत्यक्ष रूप से राज्य थे कृष्ण जी के तन में, तब भी 52 दिन के विरह में उनको तड़पाया गया, तपाया गया, जबकि दोनों के बीच में कोई बहुत खास पर्दा नहीं था। और आज तो पर्दा नहीं है, आज तो दीवार है। पर्दा तो सूक्ष्म होता है ना। आज तो हमारे और राज्य के बीच में माया की वो अष्ट धातु वाली दीवार है, जिसको हटा पाना मिटा पाना इतना सरल नहीं है। अब सोचिए कि ब्रज से रास में जाते समय, उस समय महारास में जाते समय 52 दिन के विरह में तपना पड़ा, तब जाकर के वो सूक्ष्म पर्दा समाप्त हुआ। तो सोचे कि अष्ट धातु की दीवार को समाप्त करने के लिए विरह की कितनी तीव्र अग्नि चाहिए, क्योंकि अग्नि ही सांसारिक रूप में देखा जाए तो अग्नि ही एक ऐसा तत्व है जो हर पदार्थ को भस्म कर सकता है। तो हमारे अंदर के विकार को भी विरह की अग्नि ही समाप्त करेगी, क्योंकि क्या कहा, विकार सारे अंग के, काम क्रोध दिमाग, सो बिन विरहा ना जले, हुए नहीं दिल पाक। लेकिन 52 दिन के विरह की अवस्था में पहुंचने से पहले भी एक और अवस्था है, और हमारी अवस्था भी वहां की भी नहीं है। कैसे? ये बात मैं बार बार सुंदर साथ के बीच में रखता हूँ। सुंदर साथ सुन सुन करके थक जाते होंगे, लेकिन मैं कह कह करके अभी थका नहीं हूँ, क्योंकि अवस्था तो वही है कि ब्रज में 11 वर्ष तक, 52 दिन के विरह को छोड़ देते हैं, 11 वर्ष तक अवस्था ऐसी थी कि कोई भी पल ऐसा नहीं व्यतीत होता था जिस पल हम कृष्ण जी को याद न करते हों। और याद भी कैसे करते थे कि घर में खाना बना रहे हैं घर वालों के लिए, वहां कृष्ण जी का कोई प्रसंग तो नहीं है, लेकिन हम उनको ऐसे याद करते थे कि ये घर वाले अगर अच्छे से खाना खा लेते हैं भरपेट, तो अगले बार भोजन खाने से पहले तक बीच में कोई किचकिच नहीं होगी, और जो समय मिलता है उसमें हम कृष्ण जी से मिलेंगे। घर का सारा काम निपटाते थे, अब वहां कृष्ण जी से कोई लेना देना नहीं, लेकिन वो काम भी ये सोच करके निपटाते थे कि ये सारा काम निपट जाए तो यदि हम कृष्ण जी से मिल के वापस थोड़ा विलंब से भी आते हैं तो जब घर में कोई काम नहीं होगा तो कोई क्यों डांटेगा। तो वहां भी सेंटर में कौन है? कृष्ण जी। जब ऐसी अवस्था थी तो केवल 52 दिन के विरह से काम चल गया, लेकिन हमारी तो वो अवस्था नहीं है। इसलिए सुंदर साथ बहुत जल्दी हतोत्साहित हो जाते हैं कि 2 दिन, 4 दिन, 10 दिन, 2 महीना, 4 महीना हम लगातार ध्यान में बैठते हैं, चितवनी करते हैं। उसके बाद जब मन चाहा परिणाम, और मन चाहा परिणाम मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि सुंदर साथ पहले ही एक्सपेक्टेशन, उम्मीदें लगा लेते हैं कि हम ध्यान में बैठेंगे तो हम इतने दिन में तो राज्य तो पहले ही उम्मीद लगा करके बैठेंगे कि इतने दिन में हमें राज्य को सामने लाना है। हाँ, उस हिसाब से प्रेम और समर्पण हो, ये ज़रूरी नहीं है कि 40 वर्ष की उम्र में ही आपको दर्शन हो। ये ज़रूरी नहीं है कि देवचंद्र जी की तरह 29 साल कष्ट करने की ज़रूरत है। ये इसलिए आवश्यक नहीं है क्योंकि देवचंद्र जी को लंबा समय इसलिए लगा क्योंकि उन्हें पहले रास्ता पता नहीं था। उन्होंने तो माझी की तरह पहाड़ी में पत्थर और हथौड़ा, पत्थर पर हथौड़े मार मार करके छेनी और हथौड़े से हमारे लिए रास्ता बनाया है। अब रास्ता बनाना मुश्किल काम है, बने बनाए रास्ते पर चलना तो सरल होता है। तो हमारे लिए भी 29 साल का समय लग जाएगा, ये आवश्यक नहीं है। लेकिन आवश्यकता है, हम अभी भी ये सोच रहे हैं कि ये जो रास्ता बनाया गया है वो पहुंचाता है कि नहीं। और ये शंका होना स्वाभाविक है, जीव का स्वभाव है। लेकिन केवल इसी शंका के बल पर कि ये रास्ता हमें हमारी मंजिल तक पहुंचाएगा कि नहीं, हम एक कदम भी आगे ना बढ़ाएं। रास्ता सरकने वाला थोड़ी है, रेलवे स्टेशन पर लगने वाले एस्केलेटर तो नहीं है कि आप पैर रखेंगे और अपने आप सरक जाएगा। उसके लिए तो हमें खुद सामने बढ़ना पड़ेगा। सोचिए, यहाँ से हमें दिल्ली जाना हो, हम गाड़ी में बैठते हैं, जड़ है गाड़ी, गाड़ी की हेडलाइट रात के समय में हम हेडलाइट जब चालू करते हैं तो हमें कितनी दूरी तक दिखाई पड़ती है? 500 मीटर या 1 किलोमीटर तक, अगर अच्छी लाइट हो तो। दिल्ली यहाँ से 700-800 किलोमीटर अगर है तो हम उस जड़ लाइट के भरोसे गाड़ी चला लेते हैं कि हम थोड़ा आगे जाएंगे, लाइट भी साथ साथ में आगे बढ़ती जाएगी। जड़ प्रकाश पर हमें भरोसा है, लेकिन चेतन राज्य और उनकी इस वाणी पर भरोसा नहीं कि इस पर हम चल करके राज्य को पा सकते हैं। हम कदम आगे बढ़ा ही नहीं पा रहे हैं। और जब इतना भी ईमान नहीं है तो रास का आनंद कहाँ से मिलेगा? फिर हम डांडिया और गरबा करके केवल शरीर का ही आनंद लेते रहेंगे और हम इंद्रियों को ही आनंदित करते रहेंगे, तृप्त करते रहेंगे। सुनने में कड़वी लग रही होगी, लेकिन गरबा और डांडिया हमारी आत्मा को तृप्त नहीं कर सकते, क्योंकि हम राज्य को रिझाने के लिए तो नहीं नाच रहे। क्योंकि राज्य को रिझाने के लिए जो व्यक्ति नाचेगा उसका ध्यान बीट पर नहीं होगा। ध्यान किस पर होगा? राज्य पर। उसको और किसी चीज से कोई लेना देना नहीं, पहला। दूसरा, हमारा पूरा का पूरा ध्यान रहता है कि हमें देखने वाले लोग हमें देखते रहें, जिसके नाम पर हम नाच रहे हैं उससे कोई लेना देना नहीं, क्योंकि वो आपके शरीर के नृत्य को नहीं देखने वाला है। वो आपके नृत्य को तब देखेगा जब आप चितवनी में बैठ करके स्वयं को नौरंगबाई का भाव लेकर के आत्मिक रूप से अगर उनके सामने नृत्य करते हैं तो वो देखेगा। आपके शरीर के नृत्य से उसे कोई लेना देना नहीं।
चूँकि समय का अभाव है, मैं इसको बहुत लंबा खींचना नहीं चाहता। आप सब बहुत अधिक समझदार सुंदर साथ हैं। मैं बस यही कहना चाहता हूँ, जैसा कि अभी हमारी बहन दीपशिखा ने जागनी के लिए सभी युवाओं को प्रेरित किया था और वहाँ पर एक शब्द का उसने बहुत अच्छे से जिक्र किया और बार बार की ऊर्जा, हम अपने शरीर की ऊर्जा को वहाँ पर थका रहे हैं नाच करके, और जितनी ऊर्जा हम वहाँ पर लगाते हैं, मान लीजिए कि एक घंटा आपने नृत्य किया, उसमें कितनी ऊर्जा लगेगी। आपने 1000 रुपए का साहित्य खरीदा, छोटे छोटे ब्रोशर्स खरीदे, और उन ब्रोशर्स को आप अगर 50 लोगों को बांटते हैं तो मैं समझता हूँ कि आपकी उतनी ही कैलोरी बर्न होगी, उतनी ही कैलोरी, उतनी ही ऊर्जा खत्म होगी जितनी आप एक घंटा नाचने में करते हैं। फल मिलेगा उसका। बीज बोया है, अगर सही जगह पर बोया होगा तो फल उसका अवश्य मिलेगा। लेकिन हम केवल नाचते रहें, गरबे को, डांडिया को ही जागनी रास समझ लें, तो ये हमारी आत्मिक उन्नति में साधक नहीं अपितु बाधक बनेगी। इसीलिए सर्वप्रथम हम जो आनंद का प्रदाता है, रास का अर्थ होता है आनंद, तो जो आनंद का दातार है, जो सदा सत सुख के दातार हैं, उनके स्वरूप की पहचान करें, उस स्वरूप पर ईमान लाएं, उसी से हम यदि प्रेम करते हैं और अपना सर्वस्व समर्पित करते हैं, हमारे विकार को वाणी के ज्ञान, विरह, प्रेम, श्रद्धा और समर्पण, दृढ़ विश्वास के साथ में उन विकारों को समाप्त करते हैं, तो अवश्य ही हम जागनी रास के अधिकारी बन पाएंगे। अन्यथा हमारी जो यात्रा है वो यहीं तक सीमित रहेगी। ये वैसा ही, ये समझ, जैसे कि मैंने एक एस्केलेटर का उदाहरण दिया, हम नीचे से जो एस्केलेटर ऊपर की ओर जा रही है, यदि हम उस पर अपने कदम रख देते हैं तब तो हम ऊपर की तरफ जा पाएंगे, लेकिन हम उल्टे वाले एस्केलेटर पर जो नीचे की तरफ जाने वाला है उस पर हम खड़े हो जाते हैं और कदम आगे बढ़ाते जाएं, बढ़ाते जाएं, दौड़ते जाएं। मान लीजिए आप 2 घंटे तक चलते रहे चलते रहे, आप कहाँ पर होंगे उस समय? नीचे ही होंगे ना, क्योंकि वो तो ऊपर से नीचे की तरफ आने वाली है। तो इसलिए मेरा आप सभी सुंदर साथ से यही आग्रह है कि पतन की तरफ ले जाने वाले एस्केलेटर पर ना खड़े हों। जो यंत्र हमें ऊपर की तरफ ले जाने वाला है, स्वचालित सीढ़ियाँ, उस पर हम दृढ़ ईमान के साथ खड़े हों, तब हमारी जागनी की जो यात्रा है वो मंजिल तक पहुंचेगी। तभी हम जागनी रास के आनंद को इस जागनी के ब्रह्मांड में बैठे बैठे ले पाएंगे, जिसको इंद्रावती जी ने कहा कि तीन लीला चौथी घर की, इन चारों को या में भोग। इतना ही कहते हुए, क्योंकि आप सब सुंदर साथ समझदार हैं और समझदार को इशारा काफ़ी होता है, और मैंने तो 30 मिनट तक इशारा किया है, तो सबसे आग्रह है कि इस इशारे को समझें। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। प्रणाम।